आ, बच्चों मैं आप लोगों से जो डिस्कस कर रहा हूँ यह है question number 49 of the book T S Grewal, chapter number 5, that is admission of a partner. Edition of the book is 2022। Question में आपको दो पुराने partners गिवन हैं जिनका नाम है Ashok और Bhaskar, जिनका पुराना रेशियो है थ्री इज टू टू। Chaman जो है वो नए partner के तौर पे एडमिट किया गया है फर्म में, और उसके admission पर आपको बैलेंस शीट में Sundry Debtors दे रखे हैं रुपीज़ ₹76,000 और पुराना provision for bad debts दे रखा है रुपीज़ ₹8,000। और फिर एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ये भी दे रखा है कि जो debtors हैं वो रुपीज़ ₹6,000 के बैड प्रूव हो चुके हैं। और आपसे ये भी कहा है कि आपको provision for doubtful debts या provision फॉर बैड डेट जो है मेंटेन करना है at the rate 5% on debtors. आपसे कहा गया journal entries बनाइए for the above information. Entries जरूर बनाएंगे बच्चों, लेकिन सबसे पहले आपको नया Provision का अमाउंट कैलकुलेट करना है। ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले आपका जो फोकस होना चाहिए वो इस बात पर होना चाहिए कि what will be the amount of new provision. तो उसका निकालने का तरीका होता है बच्चों, जो भी आपको debtors दे रखे हैं ओरिजिनल अमाउंट 76,000 है जैसे ये दे रखा है, इसमें से आप माइनस करिए bad debts को जो कि ये 6,000 है। 8,000 का कोई रोल नहीं है नया Provision निकालते समय, पुराने Provision का कोई रोल नहीं होता। इंटू फाइव बाई हंड्रेड कर दीजिए, रुपीज़ 3500 आंसर आ गया। आ, देखिए बच्चों, जो हमने भी डिस्कस किया क्वेश्चन 49, उसकी एंट्रीज कैसे बनाई जाएंगी। सबसे पहले एंट्री बनाएंगे bad debts की। तो जब भी debtors कोई बैड प्रूव होते हैं तो एंट्री बनती है bad debts account debit to debtors account, because debtors कम हो रहे हैं इसलिए वो क्रेडिट हो गए, और bad debts एक लॉस है, लॉस बढ़ेगा तो डेबिट होगा। अब अगली एंट्री जो है इस bad debts को ख़त्म करने की है, बैड डेट अकाउंट को क्लोज करने की है। तो इस bad debts account को हमने पुराने Provision में डाल के क्लोज कर दिया, इसका इफेक्ट रिवोल्यूशन अकाउंट पर नहीं आएगा। पुराना Provision बनाया ही इसलिए गया था ताकि कोई हम bad debts हो तो उसको कवर कर सके। तो छः हज़ार, छः छः हज़ार से ही एंट्री बन गई, 6,000 से provision for doubtful debts debit हो गया और bad debts क्लोज होके क्रेडिट हो गया। तो बैड डेट्स अकाउंट तो बंद हो गया, लेकिन जो provision for doubtful debts account जिसका बैलेंस 8,000 था अब वो सिर्फ 6,000 रह गया। और आपको पता है बच्चों, मैंने नया Provision आप लोगों से निकलवाया था वो 3,500 आया था, छिहत्तर माइनस छः और उसका जो भी आया था बैलेंस 70 का 5% 3,500 आया था। अब पुराना Provision सिर्फ 2,000 है, नया 3,500 है। तो 2,000 को 3,500 बनाने के लिए हमें 1,500 और इंक्रीज़ करना पड़ेगा Provision, इसलिए एंट्री बने revaluation account debit to provision for doubtful debts account. और ये 15,100 का जो लॉस है अल्टीमेटली partner में बांट दिया जाएगा उनके oldratio में, 900, 600 और 1500। आ, तो बच्चों एंट्रीज के लॉजिक को एक बार फिर से समझ लीजिए। Bad debts account debit to debtors account, ये बैड डेट जब भी होते हैं तो उसकी यही एंट्री बनाई जाती है। आपने क्लास 11 में भी यही सीखी है bad debts की एंट्री।
अब bad डेट जो होते हैं वो पहले पुराने Provision से ही कवर करे जाते हैं। अगर पुराने Provision से वो कवर नहीं हो सकते हैं तो रिवोल्यूशन में उनको डाला जाता है, क्योंकि फिर वो नुकसान हो जाएगा आपके लिए। नुकसान तो अगर अब भी है, लेकिन ये नुकसान अगर पुराने Provision से कवर हो सकता है तो पहले उसी से राइट ऑफ करना चाहिए, और बाद में अगर ये इसको कवर ना कर पाए तो हम रिवोल्यूशन से राइट ऑफ कर देंगे bad debts को। मगर यहाँ पर हमारा पुराना Provision रुपीज़ एट थाउजेंड है और bad debts केवल छः हज़ार है, तो इसलिए वो provision for doubtful debt से ही सारा राइट ऑफ हो गया। ठीक है बच्चों, लेकिन अब ऐसा करने से पुराना Provision से दो हज़ार बचा और नया Provision हमारा थर्टी फाइव हंड्रेड आया था, तो अब भी Provision को हमें बढ़ाना पड़ेगा डेढ़ हज़ार और, ताकि वो बढ़कर साढ़े तीन हज़ार हो जाए। अब वो सिर्फ दो हज़ार रह गया था, आठ हज़ार में से छः हज़ार राइट ऑफ करने के बाद। तो Provision बढ़ाया, नुकसान हो गया, उसे रिकॉर्ड रिवोल्यूशन अकाउंट के थ्रू रिकॉर्ड किया, revaluation account debit to provision for doubtful debts account पंद्रह सौ पंद्रह सौ, और ये पंद्रह सौ का लॉस अल्टीमेटली partner में बांट दिया गया Ashok और Bhaskar में, उनके ओल्ड रेशियो में। Chaman का इससे कोई मतलब नहीं है, ये बात, ये बात याद रखिएगा बच्चों। ठीक है, ओल्ड रेशियो में बांटा तो उनकी कैपिटल कम हो गई और वो डेबिट हो गए, और रिवोल्यूशन अकाउंट लॉस बांटने से क्रेडिट हो जाता है, तो रिवोल्यूशन अकाउंट क्रेडिट हो गया, अपना बैलेंस नील कर चुका है। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट। आइए बच्चों अब ये देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन में अगर हम लोगों से अकाउंट बनाने को कह दिए जाते तो कौन-कौन से अकाउंट बनते और किस तरह से बनते। तो मैं बना रहा हूँ पहले, सबसे पहले provision for doubtful debts account. ठीक है बच्चों, फॉर्मेट यही है, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट। उसका जो ओल्ड Provision वो यहाँ लिखा जाएगा, नया Provision जो कैलकुलेट करा मैंने दोबारा यहाँ कैलकुलेट करके दिखा दिया है, seventy six thousand minus six thousand, seventy thousand, उसका फाइव परसेंट थर्टी फाइव हंड्रेड वो यहाँ लिख दिया जाएगा। ओल्ड Provision यहाँ, नया Provision यहाँ, जितना bad debts हुआ था वो यहाँ, बैलेंसिंग फिगर अपने आप ही रिवोल्यूशन अकाउंट के नाम से यहाँ आ गया। और आपको पता है provision for doubtful debts आपका डेब वो हुआ था, फर्दर क्रेडिट हुआ था, रिवोल्यूशन डेबिट हुआ था पंद्रह सौ रुपये से, ये वही पंद्रह सौ रुपये है। Bad debts अकाउंट बहुत सिंपल है, जब bad debts हुए थे तो लिखा गया टू debtors अकाउंट छः हज़ार, जब इसको राइट ऑफ किया गया Provision से तो लिखा गया by provision for doubtful debts छः हज़ार, ये वही छः हज़ार जो यहाँ लिखा गया है bad debts में। Provision में to bad debts, bad debts में बाय Provision. क्लियर बच्चों, मैंने डेटर अकाउंट ही बनाकर दिखा दिया। To balance brought down debtor का एसेट है, बाय bad debt छः हज़ार, ये वही है जो bad debts में टू डेटर लिखा है छः हज़ार, तभी तो डबल एंट्री बुकिंग कहलाती है बच्चों। ये हर ट्रांजैक्शन दो अकाउंट में तो जाएगा ही ना, और अपोजिट साइड में, तो to debtor by bad debts. Clear बच्चों, और डेटर में और कोई काम करना नहीं है तो डेटर का क्लोजिंग बैलेंस सत्तर हज़ार आ गया। आ, बच्चों ऐसे ही हम रिवैल्यूएशन अकाउंट भी बना सकते हैं। देखिए रिवैल्यूएशन अकाउंट जब बनाया गया था तो वो डेबिट हुआ था पंद्रह सौ रुपये से, ये वही पंद्रह सौ रुपये है जो provision for doubtful debts account में बाय रिवैल्यूएशन करके लिखा गया था। अब रिवैल्यूएशन अकाउंट का ये लॉस है क्योंकि डेबिट साइड में लिखा गया है और, और कोई पॉइंट रिवैल्यूएशन का है नहीं, तो रिवैल्यूएशन इज लॉस को अल्टीमेटली partner बांट देगा Ashok और Bhaskar में, उनके ओल्ड रेशियो में। तो देख लीजिए बच्चों, वो ये रहा।
और इस तरह से ये रिवोल्यूशन अकाउंट हमारा कंप्लीट हो गया। ठीक है बच्चों, अब ध्यान रखिएगा ये तो हो गया रिवोल्यूशन अकाउंट, है ना। तो मैंने कौन कौन से अकाउंट बनाए आपको बनाकर बताए, bad debts account, provision for bad debts account और Sundry डेटर अकाउंट। तो मैं वो फिर से बनाकर दिखा रहा हूँ आप लोगों को, बना तो रखा ही है। ये देखिए बच्चों, तो Provision of bad debts account में ओल्ड Provision यहाँ पर, नया Provision यहाँ पर, जितना bad debts हुआ था यहाँ पर, balancing figure by revaluation. Clear बच्चों, bad debts में टू debtors यहाँ पर, बाय Provision of bad debts यहाँ पर, खत्म कहानी इसकी कहानी। Debtors में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन छिहत्तर हज़ार, बाय bad debt छः हज़ार और बाय बैलेंस कैरेट डाउन सत्तर हज़ार। सही है बच्चों। Provision पुराना यहाँ पर, नया यहाँ पर, जितना bad debts है वो यहाँ पर, बैलेंसिंग फिगर रिवैल्यूएशन में। Bad debts में टू डेटर और बाय Provision कहानी खत्म। टू बैलेंस ब्रॉट डाउन छिहत्तर हज़ार, बाय bad debt छः हज़ार और बाय बैलेंस कैरेट डाउन सत्तर हज़ार। और ये तो आपने देख ही लिया था बच्चों, आ, क्या कहते हैं हमारा revaluation account, to provision of doubtful debts पंद्रह सौ और नुकसान बांटने से बाय Ashok और Bhaskar आ गया oldratio में।